एक दौर हुआ करता था जब बीजेपी सत्ता में आने के लिए राम मंदिर का सहारा लिया करती थी। वो लगातार कहती थी कि अगर हम सत्ता में आएंगे तो राम मंदिर का निर्माण कराएंगे। अब वो दौर समाप्त हो गया है और राम मंदिर का शिलान्यास 5 अगस्त को नरेंद्र मोदी ने कर दिया है। इसी को लेके लगातार जो हिंदू वर्ग है वो अपनी आस्था को रोक नहीं पा रहा है और उत्सुकता के कारण राम मंदिर देखने के लिए, Ayodhya में घूमने के लिए लगातार Ayodhya की तरफ प्रस्थान कर रहा है। वहीं अभी दिल्ली में टैगोर गार्डन है, वहाँ पर एक मॉल है Pacific Mall, वहाँ पर 32 फीट ऊंचा और 48 फीट चौड़ा राम मंदिर का मॉडल स्थापित किया गया है। लोगों की भीड़ लगी है, वहाँ हुजूम लगा है, लोग उसको देख रहे हैं क्योंकि जो Ayodhya नहीं जा सकते वो उस मॉल में जाके उसको देखना चाहते हैं, उसको देख के खुश हो रहे हैं और उसकी पूजा भी कर रहे हैं। हमारे साथ जुड़े हैं उदीप्त जी। उदीप्त जी, और जो राम मंदिर शिलान्यास नरेंद्र मोदी ने किया, उसके बाद लगातार हर जगह राम मंदिर का मॉडल रखा जा रहा है, तैयार किया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे, कितनी उत्सुकता है लोगों में?
सबसे पहली बात कि जैसा आपने बताया कि एक दौर हुआ करता था जब बीजेपी सत्ता में आने के लिए राम मंदिर का सहारा लिया करता था। दरअसल इसको हम अगर पैसिव फॉर्म में कहें तो राम मंदिर बनवाने के लिए सत्ता में बीजेपी आना चाहता था और सत्ता में आया, राम मंदिर बना भी। तो बीजेपी का जो मैनिफेस्टो था वो बहुत क्लियर था। राम मंदिर उनका उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ बिरानवे जब से छः दिसंबर को बाबरी मस्जिद गिराया गया, उस समय से लगातार आडवाणी जी हों, वाजपेयी जी हों या फिर नरेंद्र मोदी हों, इनके द्वारा इस पर पॉजिटिव काम किया गया। लास्ट में तारीख भी बताई गई, मंदिर का निर्माण कार्य भी शुरू करवाया गया। आपने वो तस्वीर भी देखी होगी नरेंद्र मोदी की, जब वो साष्टांग Ayodhya में हुए थे भगवान राम के उस प्रतिमा के सामने, वो प्रतिमा वो जिस जगह पे था वहीं पर रामलला का जन्म हुआ था। Pacific Mall की अगर हम बात करें तो Pacific Mall की एक एग्जाम्पल मात्र है। पूरा जो इस देश का अस्सी प्रतिशत तबका है, आबादी जो है वो राममय है। हमारा डीएनए जो है वो राम और कृष्ण का डीएनए है, हम यही मानते हैं हिंदू होने के नाते। तो ऐसे में सिर्फ Pacific Mall में ही नहीं वो ढांचा होना चाहिए था, बल्कि इस बार कोरोना काल है तो ऐसे में दुर्गा पूजा में, दशहरा में कोई बहुत ज़्यादा रौनक नहीं है। अगर हम पटना की बात करें, लखनऊ की बात करें, देश के किसी भी हिस्से की बात करें तो वहाँ पर वैसा भीड़ नहीं जुट रहा है। ऐसे में ये एक बहुत अच्छा माध्यम है, इसके माध्यम से लोग अपनी आस्था से भी जुड़े रह सकते हैं और राम मंदिर भविष्य में कैसा बनने जा रहा है, वो जो ग्रैंड स्ट्रक्चर की बात होती है बीजेपी के द्वारा बार बार कि भव्य निर्माण करवाना है, वो कैसा होगा, उसका एक सुदूर रूप, उसका एक छोटा सा रूप, एक नमूना जिसे आप कह सकते हैं, वो Pacific Mall में देखने को मिल रहा है।
हम्म, वही वही वही।
इसकी लंबाई चौड़ाई बहुत कम है, जैसा आपने बताया चौबीस फीट अड़तालीस फीट है, ये बहुत कम है। पर इसे अगर आप देखते हैं, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको ज़रूर जाना चाहिए और देखना चाहिए कि आने वाले सालों में हमारा जो राम मंदिर Ayodhya में बनने वाला है वो कैसा बनेगा।
तो अगर आप दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली टैगोर गार्डन के आसपास रहते हैं, Pacific Mall जाइए, वहां पर राम मंदिर का मॉडल है और सेम वैसा मॉडल जैसा राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। ताज़ा अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।